Lok Sabha चुनाव अपने अंतिम दौर में है और पक्ष विपक्ष एक दूसरे को अपनी जाल में फंसाने और अपना एजेंडा चलाने की कोशिश कर रहे हैं। अगर कहा जाए तो इस तरह विपक्ष हो या पक्ष, दोनों एक दूसरे को पीछे करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें सबसे बेहतरीन काम किया है BJP ने और प्रधानमंत्री Modi ने। BJP और Modi ने जब जब जो जो चाहा वो वो किया और Congress को अपने पीछे ही रखा। अब ताजा मामला ही ले लीजिए। तीन दिन पहले रामलीला मैदान दिल्ली में पीएम की सभा थी। पीएम ने Congress को घेरते हुए कहा कि सिख दंगों के लिए Congress दोषी है। Congress ने इसका हल्के अंदाज में विरोध किया, लेकिन कहते हैं ना कि ज्यादा होशियार बनना काफी तकलीफदेह होता है, तो Congress के लिए यही हुआ। इस घटना की जिक्र करें इससे पहले दो हज़ार चौदह चुनाव की एक बात कर लेते हैं। कहा जाता है कि हमेशा Congress ही BJP की सरकार बनवाती है। दो हज़ार चौदह में Congress के मणिशंकर अय्यर ने BJP और Modi की सरकार बनवाई, तो दो हज़ार उन्नीस में Sam Pitroda मणिशंकर बनकर BJP की नैया पार लगाने में लगे हैं। अब आते हैं ऊपर वाली कहानी पर। पीएम ने सिख दंगे का जिक्र कर गेंद Congress के पाले में डाल दी और Congress ने क्या किया, ज्यादा होशियार बनने के चक्कर में खुद ही अपने पैर में कुल्हाड़ी मार ली। Congress के Sam Pitroda ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों के संबंध में कहा कि जो हुआ सो हुआ। पित्रोदा का इतना कहना था कि सियासी रण में भूचाल आ गया। बवाल इतना बढ़ा कि Rahul Gandhi को खुद मेन स्ट्रीम मीडिया में आकर ये कहना पड़ा कि Sam Pitroda का बयान गलत है और इसको लेकर पित्रोदा को माफी मांगनी चाहिए। Rahul Gandhi के बाद Sam Pitroda ने हार कर घर बुद्धू वाली स्थिति में मुंह लटकाए मीडिया से मुलाकात की और हमेशा की तरह जैसे हर वो हारा हुआ शख्स बवाल खत्म करने के लिए एक बहाना ढूंढता है, पित्रोदा भी वही ढूंढ कर लाए और कहा कि हिंदी ठीक नहीं है इसलिए ये गड़बड़ी हो गई। लेकिन जो भी हो, तब तक BJP अपने मकसद में कामयाब हो चुकी थी और BJP को जो मिलना चाहिए वो मिल चुका था।
ये लोग संस्थानों से किस तरह का बर्ताव करते हैं और सिस्टम पर इनको कितना विश्वास है, ये केवल एक उदाहरण से मैं समझ सकते हैं। आपने देखा होगा कि आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल और अब छत्तीसगढ़, इन सरकारों ने भी सी बी आई पर पाबंदी लगा दी है। ये मैं विषय इसलिए कहता हूं कि आप उसको समझिए फर्क क्या है। इनका कहना है कि सी बी आई के अफसर अब इन राज्यों में नहीं आ सकते, सी बी आई काम नहीं कर सकती। ऐसा क्यों भाई? आखिर क्यों? इनको डर किस बात का लग रहा है? ऐसा क्या कारनामे किए जिसके कारण उनकी नींद हराम हो गई है, डर सता रहा है। उनकी एक भी एजेंसी ऐसी नहीं थी जिसने मुझे सताया न हो। और तो और दो हज़ार सात में Congress के एक बड़े नेता मंत्री थे यहां, और वो अपने आप को बड़ा विद्वान मानते हैं। वो मंत्री जी खुद गुजरात आए और उन्होंने चुनाव सभा में दावा किया था कि Modi कुछ महीने के भीतर जेल चला जाएगा। विधानसभा के अंदर Congress के नेता भाषण करते थे कि Modi जेल जाने की तैयारी करें, अभी मुख्यमंत्री हो, जरा जेल की सफाई वफाई रंग रोगान करके रखो ताकि आपको जिंदगी जेल में ही गुजारनी है। अब बताइए, आपने, आप सभी ने हाल ही में सी बी आई की स्पेशल कोर्ट का, मुंबई की कोर्ट का फैसला सुना होगा। इस फैसले से साफ हो गया है कि किस तरह यू पी ए सरकार, उसका एकमात्र एजेंडा था किसी भी प्रकार से Modi को फंसाओ, और अमित भाई को तो उन्होंने जेल में डाल भी दिया था। तब हमने कभी ऐसा कोई नियम नहीं बना।